अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम लेसन नंबर सेवनटीन का लास्ट लैंग्वेज पॉइंट सीखने लगे हैं। सिंपल सा है, लेकिन आपको इसमें लैंग्वेज से हट के बड़े ही कीमती जुमले, बड़े ही कीमती सेंटेंसेस, बातें आपको सीखने को मिलेंगी, जो मैं समझ रहा हूँ कि लैंग्वेज तो आपको सीखनी ही सीखनी है, उसके साथ साथ आपको बड़ी ही चीज़ें अपनी ज़िंदगी की क्वालिटी को बेहतर करने के लिए यहाँ सीखने को मिलती हैं। अगर आप उन बातों को, इन चीज़ों को थोड़ा बहुत भी अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कर लें तो। लैंग्वेज पॉइंट है जी 仍然, मतलब है स्टिल, येट, यानी अभी तक। यहाँ पे एक्सप्लेन कैसे किया है, the adverb 仍然 means the situation is the same as before without any change, यानी कि सिचुएशन बगैर किसी तब्दीली के <clears throat> अभी भी पहले ही जैसी है। फॉर एग्जांपल, पहली एग्जांपल यहाँ पे लिखी हुई है, 就算在几公里深的海底, कहता है कि मान लीजिए कि कुछ किलोमीटर्स की गहराई में समंदर के अंदर ये 仍然能看到东西, आप चीज़ों को देख सकते हैं, ऊपर से भी देख सकते हैं और कुछ किलोमीटर्स नीचे तक भी आप देख सकते हैं, यानी ऊपर ऊपर भी देख सकते हैं और नीचे भी देख सकते हैं, सेम विदाउट एनी चेंज। दूसरे नंबर पे एग्जांपल क्या लिखी हुई है, 人比动物聪明, ये एक पॉइंट है जो सीखने वाला है और आगे भी है एक इससे भी ज़्यादा मज़ेदार पॉइंट है। दूसरे नंबर पे कहता है कि इंसान दूसरे इंसान जानवरों से समझदार होते हैं। 但动物仍然有很多值得人学习的地方, लेकिन जानवर जानवरों में फिर भी कई ऐसी चीज़ें होती हैं जो इस काबिल होती हैं कि हम इंसान लोग सीखें। यानी कि इंसान वैसे तो जानवरों से समझदार होते हैं, ज़हीन होते हैं, लेकिन कई चीज़ें ऐसी हैं जो हमें चाहिए कि हम जानवरों से सीख सकते हैं, जानवरों में ऐसी खूबियाँ पाई जाती हैं। तीसरे नंबर पे एक जनरल नॉलेज का समझ एक चीज़ लिखी हुई है, 足球决赛时 के फुटबॉल के फाइनल मैच में 如果九十分钟后 अगर नब्बे मिनट के बाद 仍然是零比零 अभी भी ज़ीरो ज़ीरो गोल हो, यानी कि कोई भी गोल ना हुआ हो, दोनों टीमों का ज़ीरो ज़ीरो गोल हो, नब्बे मिनट गुजरने के बाद 按照规定 तो रूल के मुताबिक 可以进行加时赛来决定输赢, तो आप अपने मैच के दौरानिए को बढ़ा के ये डिसाइड कर सकते हैं कि कौन हारा कौन जीता। जीत हार को जीत हार के डिसीजन के लिए आप मैच के दौरानिए को बढ़ा सकते हैं फुटबॉल के फाइनल मैच में। जो सबसे कीमती सबसे फ़ायदेमंद सेंटेंस है वो आने वाला है।
अ, अभी नहीं है वो, गालिबन ये लास्ट वाला है, लास्ट वाला या सेकंड वाला है, देखते हैं। पहले नंबर पे बहरहाल एक दो लाइनों का डायलॉग है, जहाँ यहाँ पे एक कैरेक्टर कहता है वो यो跟我丈夫谈了这件事, मैंने दोबारा से अपने हस्बैंड के साथ ये मामला डिस्कस किया, था 仍然不同意, वो अभी भी नहीं एग्री हो रहा। यानी पहले भी डिस्कस किया था वो नहीं एग्री हुआ, फिर डिस्कस किया वो अभी भी एग्री नहीं है। तो बी कैरेक्टर जवाब देता है, कहता है 你再跟他好好商量一下, तुम दोबारा से उसके अच्छे, उसके साथ अच्छे से डिस्कस करो। बेसिकली मैं समझता हूँ यहाँ पे एक कैरेक्टर को मामला डिस्कस करना ही नहीं आता, वरना अपने हस्बैंड से बात मनवाना ये तो कोई मुश्किल काम ही नहीं है, बड़ी आसानी से हस्बैंड से बात मनवाई जा सकती है, तरीका आना चाहिए। दूसरे नंबर पे क्या लिखा हुआ है,尽管这只是一场误会, कहता है कि अगरचे ये महज एक गलत फहमी थी, 但他仍然认为我的行为是错误的, लेकिन फिर भी उसके ख्याल में मेरा ये एक्शन, मेरा काम यानी मेरी मिस्टेक है, मेरा काम गलत है। कहता है अगरचे ये मिस्टेक, ये गलत फहमी थी, लेकिन फिर भी वो मेरी गलती ही निकाली जा रहा है, कोई इंसान है। तीसरा नंबर जी, ये चीज़ है सबसे मज़ेदार जो आपको सीखनी चाहिए, जो मैं, मैं भी जो बार बार ये चीज़ें इस तरह की देखता हूँ तो समझ लें कि वो चीज़ें जो हमें लाइफ में पता होती हैं दोबारा से रिफ़्रेश हो जाती हैं। हम जब दोबारा मुख्तलिफ वर्डिंग में वही बातें देखते हैं, स्टाइल डिफरेंट होता है, बात वही होती है, तो हमारे जहन में, हमारे दिल में वो बात फ्रेश हो जाती है, तो हम उस पर कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत प्रैक्टिकली फॉलो भी करने लग जाते हैं, जो कि एक पॉजिटिव चीज़ है। तीसरे नंबर पे लिखा हुआ है 一个七十岁还有梦的老人, कहता है कि एक सत्तर साल का बूढ़ा इंसान जिसके ख्वाब हों, जिसके ड्रीम हो, 心仍然年轻, उसका दिल अभी भी जवान है। यानी ऐसा बूढ़ा इंसान जो ख्वाब देखता है, जिसके ड्रीम है, वो अभी भी जवान है, उसका दिल अभी भी जवान है। 一个二十岁就放弃了理想的人, एक बीस साल का जवान जिसने अपने ख्वाब छोड़ दिए हों, अपने ड्रीम उसने तर्क कर दिए हों, 心已经老了, उसका दिल ऑलरेडी बूढ़ा हो चुका है। मैं कहता हूँ इसको शुरू में, इस पॉइंट को तो शुरू में रखना चाहिए था, इतना ज़बरदस्त पॉइंट है कि एक बूढ़ा शख्स जिसके ख्वाब हैं, जिसके कोई टारगेट्स हैं, आ, जो आगे चलने की हिम्मत रखता है, उसका दिल अभी जवान है। और एक ऐसा बीस साल का जवान शख्स जो ख्वाब नहीं देखता, जिसके कोई ड्रीम नहीं है, उसका दिल ऑलरेडी बूढ़ा हो चुका है। इस खूबसूरत, इस ज़बरदस्त सेंटेंस के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ, अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।